नमस्कार दोस्तों, हमारे Online Tuition Adda चैनल पर आपका स्वागत है। दोस्तों यहाँ पे लिखा है prem prasang. देखिए प्रेम का इंग्लिश क्या होगा, इसको इंग्लिश में हम लोग कैसे लिखेंगे। देखिए प में क्या है, प में दोस्तों ऐसे र है और बोलकर भी आप देखेंगे प्रेम, यानी प के तुरंत बाद र का उच्चारण हो रहा है, तो प का पी हम लोग लिख देंगे और तुरंत बाद र का उच्चारण हो रहा है यानी आर लिखेंगे हम लोग। उसके बाद देखेंगे इसमें लगा है एकले, क्या लगा है, ऐसे लगा है। तो यहाँ पे देखेंगे ए है, इसका इंग्लिश ई है और एकले मात्रा है, देख सकते हैं ऐसा ही ना लगा है इसके ऊपर, तो इसका इंग्लिश हम लोग ई लिख देंगे। क्या लिखेंगे, ई लिखेंगे और म का लिखेंगे एम, तो क्या हो जाएगा प्रेम। उसके बाद लिखा है प्रसंग, क्या लिखा है प्रसंग। तो देखिए प्रसंग का क्या होगा, प्र है तो फिर वैसे ही लिखेंगे पी आर, और देखिए इसमें दूसरा कोई मात्रा नहीं दिख रहा है, सिंपल है, इसका मतलब ए लगा देंगे। क्या लगा देंगे, ए। बोलकर देखिए प्र अ, यानी अ का क्या होता है, ए होता है, हम लोग ए लगा दिए। संग यानी स का एस हो गया, और ये बिंदी जो ऊपर लगा है यहाँ पे देख सकते हैं यही ना बिंदी है, इसका इंग्लिश ए एन होता है, तो ए एन हम लोग लिख देंगे और ग का जी लिख देंगे। क्या हो गया, प्रसंग। आज की इस क्लास में दोस्तों एक छोटे से paragraph जो prem prasang से रिलेटेड बड़ा ही मज़ेदार paragraph है। यदि आप चाहते हैं कि आपके दिमाग में कुछ भी आता है हिंदी में और उसको तुरंत किसी अगले के पास इंग्लिश में उसको टाइपिंग करके भेज दें, या अगर वो भेजता है तो उसको आसानी से पढ़ लें, तो कठिन कठिन शब्दों के सहायता से आज की इस prem, prem prasang के सहायता से मैं आपको दोस्तों english bolna, likhna aur padhna सिखाने वाला हूँ। खूब ध्यान से इस क्लास को लास्ट तक देखना है। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब कर लेना है। चलिए दोस्तों बहुत मज़ा आने वाला है इस क्लास में और ये आपके लिए बहुत यूजफुल paragraph है जो आप अपने नज़दीकी किसी भी दोस्त प्रियजन के पास भेज सकते हैं इस प्रकार से लिखकर। देखिए यहाँ पर लिखा प्रिय, क्या लिखा है प्रिय, तो देखिए सेम वही चीज़ जो ऊपर आपको मिला है, प का पी हो जाएगा और पदेन रहा है तो आर, और छोटी ई की मात्रा है, क्या है यहाँ पे ऐसे है, यानी यही बनाना है दोस्तों। तो इसका इंग्लिश हम लोग आई लिख दिए और य का वाई लिख दिए, क्या हो गया प्रिय। रात यानी आर ए टी रात, ढल, क्या लिखा है ढल, तो डी एच ए ढ और एल से ल ढल, रात ढल रही, क्या लिखा है रही, आर ए र ही एच आई ही। दोस्तों यदि बड़ी की मात्रा भी इस प्रकार के शब्दों में लिखा रहे तो जिसका इंग्लिश डबल ई होता है फिर भी आप आई यूज कर सकते हैं। यदि रेगुलर मेरा क्लास देख रहे होंगे तो ये चीज़ मैं बहुत बार समझाया हूँ, एक बार थोड़ा सा यहाँ पर और समझ लीजिए।
कि बड़ा वाला का तो जो इंग्लिश होता है वो खुद होगा ही, वैसे भी आप लिख सकते हैं। लेकिन यदि शॉर्टकट में आप कहीं पे टाइपिंग कर रहे हैं, कुछ भी कर रहे हैं, तो आप छोटे वाले से काम चला सकते हैं। क्या काम चला सकते हैं? छोटे वाले से। जैसे जहाँ पे आ लगा है तो डबल एन लगाकर ए ही लगा सकते हैं। जहाँ पे बड़ी ई लगा है डबल ई न लगाकर आई ही लगा सकते हैं। जहाँ पे बड़ा उ लगा है डबल ओ न लगाकर यू भी यूज कर सकते हैं। ठीक है, तो प्रिय रात ढल रही है, एच ए आई है, रात ढल रही है। देखिए ह का एच हो जाएगा और इसमें दो ठो ऐसे एकले है, तो दो ठो एकले इसी का ना है आई का, तो इसका इंग्लिश ए आई है, तो लिख दिया है चाहो। तो देखिए चा का हो जाएगा सी एच ए चा हो, यानी ह में ओ की मात्रा ये वाला, देखिए यहाँ पे यही ना मात्रा है, यहाँ पे देख रहे हैं ना, तो इंग्लिश ओ है तो ओ हम लोग लिख लेंगे चाहो। फिर यहाँ पे देखिए तो, यानी त का टी और ओ की मात्रा यही वाला है, तो यहाँ पर भी ओ हम लोग लिख लेंगे, चाहो तो। ठीक है, चलिए इसके बाद देखते हैं दोस्तों क्या होता है। बहुत मज़ेदार है दोस्तों, खूब ध्यान से देखिए, लास्ट तक देखिएगा। चाहो तो गुनगुना लो, तो गुनगुना यानी गु का हो जाएगा जी यू, फिर न का एन, फिर गुना जी यू एन ए, यानी गुनगुना लो, एल ओ लो, गुनगुना लो। प्रिय, अब देखिए जो शब्द ऑलरेडी आप सीख गए हैं, यदि वो आगे मिलता है तो आसानी से आप उसको लिख पाएंगे, पढ़ पाएंगे। दोस्तों इस class में एक एक वर्ड को लिख कर मैं बता रहा हूं ताकि लिखा हुआ चीज़ आपके दिमाग में बैठ जाए और केवल देख कर आप आसानी से इंग्लिश सीख जाएं। तो प्रिया हो गया, भूलें, तो दोस्तों यदि आप चाहें तो बी एच यू भी यूज कर सकते हैं, बड़ी वो है तो, और ले का एल ई कर लेंगे, नहीं तो यदि आपकी इच्छा है तो B H double O L E ऐसे भी यूज कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, ठीक ना। भूले बिसरे, क्या लिखा है, बिसरे, तो बी आई, देखिए यहाँ पे बी क्या हो जाएगा दोस्तों, बिसरे है तो बी का हो जाएगा बी आई बी, स का एस ए और रे का आर ए, बिसरे ही, एच आई ही लिख सकते हैं आप ही। भूले बिसरे ही गीत, तो जी डबल ई टी लिख लीजिए या जी I T लिख लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। गीत गालो, यानी जी ए से गा, एल ओ से लो और बिंदी है तो एन लगा लेंगे। यानी वो बोल रहा है कि प्रिय रात ढल रही है, चाहो तो गुनगुना लो, प्रिय भूले भूले बिसरे ही गीत गा लो। इसको आप इंग्लिश में ऐसे लिख लिए। चलिए आगे देखते हैं, थोड़ी सी बड़ी paragraph है, एक एक चीज़ को आराम से हम लोग सीखते हुए आगे बढ़ते हैं।
उसके बाद है देवनागरी, तो देखिए देव तो डी ई से देव हो जाएगा, व का भी हो गया देव, नागरी N A G A R I, क्या हो गया देवनागरी में, यानी एम ई और बिंदी है तो I N, इस तरीके से मैं बताया था कि आप यूज कर सकते हैं। में प्रेम, देखिए प्रेम P R E M prem prasang, तो P R A S A N G जो कि ऊपर मैं सिखाया हूँ। प्रसंग लिखे तो एल I ली के एच ई लिखे थे तो टी एच ई थे, लिखे थे। हम एच ए एम हम दोनों डी ओ एन ओ दोनों ने एन ई ने ही एच I ही दिखे तो डी I दी के एच ई खे दिखे थे टी एच ई थे दिखे थे। याद वाई ए डी याद आए डबल ए ई और बिंदी है तो एन आए वो भी ओ वो प्रिय गीत, तो देखिए प्रिय P R I Y A प्रिय गीत, तो जी I T या जी डबल ई टी ऐसे भी आप यूज कर सकते हैं। प्रिय गीत गालो जी ए गा एल ओ लो बिंदी है तो एन दे सकते हैं। गालो प्रिय गीत गालो, ठीक है। प्रिय पी आर आई वाई प्रिय रात आर ए टी रात, ये होगा दोस्तों ढल, ठीक है ना, ढल तो डी एच ए एल ढल रही रही आर ए एच I रही है एच ए आई है। चाहो सी एच ए एच ओ चाहो तो गुनगुना लो गुनगुना G U N G U N A गुनगुना, ऊपर ये मिला था आपको गुनगुना लो। गीत जी डबल ई टी ए जी I T गीत गाओगे तो गा का होगा जी ए ओ का ओ हो गया गी का हो गया जी आई गाओगी तो टी ओ तो रात आर ए टी रात कट के ए टी कट जाएगी जे ए वाई ई जी आई जाएगी मुस्कुराओगी, क्या लिखा है दोस्तों यहाँ पे, बहुत मज़ेदार शब्द है मुस्कुराओगी। देखिए थोड़ी सी बड़ी है लेकिन इसको कैसे लिखेंगे, एम यू मुँह, ये आधा दंत स है तो एस के आर ए करा ओ जी आएगी मुस्कुराओगी तो याद वाई ए डी याद मुस्कुराओगी तो याद आएगी, तो डबल ए आ हो जाएगा, ई से ए जी आई से गी, आएगी, मुस्कुराओगी तो याद आएगी, ठीक ना। उसके बाद देखिए यहाँ पे प्रिया, P R I Y A ऐसे भी लिख सकते हैं, प्रिया, ये वाई ई ए, घनघोर, जी एच ए घ एन से न घन घोर, तो जी एच ओ आर घनघोर, रात आर ए टी रात भी बी एच आई भी, घनघोर रात भी, कट के ए टी कट, जाएगी जे ए ई जी आई जाएगी, प्रिया P R I Y A लगा सकते हैं इसे, प्रिया, कलियां के ए क एल आई ली या वाई ए एन कलियां भी बी एच आई भी, सो एस ओ सो, चुकी सी एच यू के आई चुकी है, कलियां भी सो चुकी है, बिंदी का एन देंगे, कलियां भी सो चुकी है। चाहो सी एच ए चा एच ओ हो चाहो तो दिल डी I L दिल लगा एल ए जी ए लगा लो एल ओ लो, चंदन देखिए सी एच ए एन चन डी ए एन चंदन के बंदन, तो बी ए एन बन बिंदी का ए एन दन, तो डी ए एन बंदन की, चंदन के बंधन की बात, तो बी डबल ए टी बात या बी ए टी भी लिख सकते हैं बात, भूलो B H double O L O भूलो, प्रिय P R I Y A प्रिय, एक ई के एक बार बी ए आर बार, गले जी ए एल ई गले से, एक बार गले से लगा एल ए जी ए लगा, प्रिय एक बार गले से लगा लो, ठीक है। प्रिय P R I Y A प्रिय, वेग भी ई जी वेग, प्रबल देखिए P R A B A L प्रबल है। ध्वनियों तो देखिए आधा ध्वा है तो डी एच हो गया, व का भी ए हो गया, नी का एन आई और यो का वाई ओ एन, ध्वनियों का के ए का आ डबल ए आ, जाओ जे ए ओ जाओ और ए यू आर और ध्वनिया का जाओ, ध्वनियों का आ जाओ और संभालो, तो एस ए और आधा म है तो एम, भा का हो जाएगा B H A L O, भालो, संभालो। प्रिय, P R I Y A प्रिय। चांद, तो C H A N D चांद का इशारा, I S H A R A इशारा। चांदनी, प्रिय चांद का इशारा, Chandni C H A N D A N I Chandni ने, एन ई ने, समझ, एस ए एम ए समझ का जे समझ, लिया यानी ली का एल I Y S या लिया है, लिया है, ठीक है। चाहो, C H A H O चाहो तो, Chandni C H A N D A N I Chandni से इशारों, एस एच स होता है, आर ओ और बिंदी, इशारों को परिभाषित, पी ए आर आई परिभा, बी एच ए भा, एस एच I T परिभाषित, परिभाषित करा, के ए आर ए करा लो। भरे, B H A R E भरे, जलाशयों, J A L A S H A Y O और बिंदी का एन, जलाशयों के अर्थों, A R T H O बिंदी का एन, अर्थों को, के ओ को, जलाशयों के अर्थों को समझो, S A M A J H O समझो, जलाशयों के अर्थों को समझो। प्रकृति, पी आर ए प्र क्री, देखिए क में क्या है, री की मात्रा, तो के आर आई क्री, टी आई से ती, प्रकृति को कर, के ए आर कर, आलिंगन, तो डबल ए एल आई और बिंदी का एन, आलिंगन, जी ए एन, आलिंगन, प्रकृति को आलिंगन। सागर, S A ji A R सागर से जल, जे ए एल जल, उठा, यू टी एच ए उठा लो। प्रिय, P R I Y A प्रिय, रात ढल रही, आर ए एच आई रही है, चाहो, C H A H O चाहो तो, गुनगुना, जी यू एन फिर जी यू एन ए गुनगुना लो, एल ओ लो, गुनगुना लो।
भूले, B H double O L E भूले, बिसरे, B I S A R E बिसरे ही गीत गालो, जी ए एल ओ गालो, कलियाँ K A L I Y A बिंदी का एन, कलियाँ भी बी एच आई भी सो चुकी सी एच यू के आई चुकी है, कलियाँ भी सो चुकी है, चाहो चाहो सी एच ए एच ओ चाहो तो मुस्कुरा, एम यू से मुँह, आधा स है तो एस के आर ए मुस्कुरा लो, एल ओ लो, चाहो तो मुस्कुरा लो। एक छोटी सी paragraph था दोस्तों, बड़े मज़ेदार paragraph था जिसमें एक एक चीज़ को अपने नज़दीकी व्यक्ति के पास लिख कर भेजा जा सकता है। तो दोस्तों यह कहानी, यह paragraph, एक छोटी सी ये मेरा प्रयास आपको कैसा लगा, जिसमें मैं आपको हिंदी टू इंग्लिश ट्रांसलेट करके कन्वर्ट करके मैं सिखाया हूँ इंग्लिश को पढ़ना, लिखना और बोलना। तो दोस्तों यदि यह क्लास आपको अच्छा लगा होगा तो लाइक कर दीजिएगा। चैनल पे पहली बार हैं या पुराने हैं, सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब भी करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा। तो चलिए दोस्तों आज क्लास में एंड करते हैं, मिलते हैं अगले क्लास में। जय हिंद।